Good morning students, welcome you to all. और आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं आनुवांशिकता व वातावरण, यानी कि हेरिडिटी और ENVIRONMENT में जो इंपॉर्टेंट जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं, यानी कि जो आनुवांशिकता से रिलेटेड जितनी भी विकृति बच्चों के अंदर या व्यक्तियों के अंदर देखी जाती है और जिससे आपके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, वही टॉपिक आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सेशन को लास्ट तक देखिएगा। और जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यदि आप bal vikas व शिक्षा शास्त्र की 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ को परचेज़ करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, तो आप इसे बाय कर सकते हैं। आप हमें इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर है 8770803840 पर व्हाट्सअप करके आप इस सीरीज़ को प्राप्त कर सकते हैं। अब इसमें टोटल 2500 क्वेश्चन है, जिसे आप ओनली 150 रुपीज़ में खरीद कर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, क्योंकि एग्जाम टाइम आ चुका है। अब ज़्यादा से ज़्यादा जितने क्वेश्चन आप लगाएंगे उतनी ही ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस आपकी हो पाएगी। So let's begin with the session. देखो, सबसे पहले हम लोग हेरिडिटी को जान लेते हैं, यानी कि वंशानुक्रम होता क्या है, आनुवांशिकता होती क्या है। तो बालकों को अपने माता-पिता द्वारा बहुत से गुण मिलते हैं, माता-पिता जैसे होते हैं उनके बच्चे भी वैसे ही होते हैं। ये कहीं ना कहीं हम लोग देख सकते हैं हेरिडिटी का बच्चों के ऊपर प्रभाव रहता है, या फिर नॉर्मल शब्दों में उसे बोलें तो वंशानुक्रम का अर्थ क्या होता है, जैसे माता-पिता होंगे उनकी संतान उसी प्रकार से, यदि माता-पिता बुद्धिमान है तो उनके बच्चे भी बुद्धिमान होंगे, और इसका जस्ट उल्टा भी हो सकता है। ठीक है, तो ये एक वंशानुक्रम की डेफिनेशन हो गई। अब इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है कि आप किस तरीके से डिफाइन करेंगे हेरिडिटी और ENVIRONMENT को, यानी कि जो एक आनुवंशिकता होती है और एक पर्यावरण होता है, यानी कि हमारे आसपास का जो वातावरण है वो एक बच्चे को किस तरीके से प्रभावित करता है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखो यहाँ पर बताया हुआ है, यानी कि हेरिडिटी जिसे हम लोग नेचर बोलते हैं, ठीक है, जैसे कि हम लोग हिंदी में पढ़ते हैं प्रकृति, यानी कि जो प्रकृति का जो पालन पोषण वाला विवाद है वो यहीं से कहीं उसका जन्म हुआ है। नेचर वर्सेस जो नर्चर थ्योरी होती है उसको भी आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है कि हेरिडिटी और ENVIRONMENT में हेरिडिटी को आप नेचर बोल सकते हो, strong influence on a physical development. यहाँ पर बच्चे का जो शारीरिक विकास होता है उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है, आनुवांशिकता का सबसे ज़्यादा प्रभाव बच्चों के अंदर आप देख सकते हो उसके फिजिकल डेवलपमेंट में, उसका जो बॉडी का डेवलपमेंट होता है उसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव आपको आनुवांशिकता का दिखेगा, यानी कि physical makeup that a child inherit from parents. Parents से यानी कि माता पिता से बच्चों के अंदर जो गुण आते हैं, जैसे हाइट को लेकर, वजन को लेकर हो, कोई भी स्पेसिफिक माता पिता का यदि कलर डार्क है तो बच्चों का भी इस तरीके से डार्क कलर होगा। इस तरीके से ये सारे गुण जो है कहीं ना कहीं अपना प्रभाव हेरिडिटी आनुवंशिकता के थ्रू देखने को मिलता है। यदि आप लोग यहाँ पर बात करेंगे ENVIRONMENT की, यानी कि पर्यावरण की, जिसे हम लोग नर्चर थ्योरी के नाम से भी जानते हैं, everything that surrounds and influence child. यहाँ पर बताया गया है कि बच्चा जिस वातावरण से घिरा हुआ रहता है, चाहे उसके परिवार का वातावरण हो, उसका आसपास पीयर ग्रुप हो, जितने भी फ्रेंड सर्कल वगैरह होते हैं, आसपास के लोग कैसे हैं, माहौल कैसा है, तो बच्चा उस पर किस तरीके से प्रभावित हो रहा है, like family, school, neighbours, media.
आदि, ये सारी चीज़ें किसको बताती है? नर्चर को बताती है, यानी कि उसके आसपास के ENVIRONMENT को बताती है। तो यही थ्योरी होती है हमारी नेचर एंड नर्चर थ्योरी, जिसे हम लोग बोलते हैं नेचर वर्सेस नर्चर थ्योरी। ठीक है, प्रकृति का जो हमारा पालन पोषण विवाद चलता है उसे इसी नाम से जाना जाता है। आप चाहें तो और इसके बारे में देख सकते हैं। नेचर अगर आपसे पूछा जाए कि नेचर और नर्चर में हमारा नेचर क्या बताता है, तो नेचर हमारी जो डीएनए का साइन बना रखा है, जेनेटिक चीज़ों को बताता है, जो जेनेटिकली माता पिता से बच्चों में, बच्चों से फिर उनके आगे जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है, वो नेचर हमारा हो जाएगा। और नर्चर हम लोग किसे बोलेंगे? Our our environment, upbringing and life experience, मतलब कि आसपास का जो वातावरण बच्चों को जिस तरीके से इम्पैक्ट कर रहा है, जिस तरीके से बच्चे के ऊपर प्रभाव डाल रहा है, वो हमारा नर्चर के अंदर आ जाएगा। अभी नेक्स्ट सेशन जो होगा सारा क्वीज के ऊपर होगा, तो उसमें हम क्वेश्चन भी करेंगे कि किस तरीके से नेचर वर्सेस नर्चर के क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। चलिए अब हम लोग यहाँ पर हमारे जो Genetic disorder है, जो आनुवंशिक विकार जिन्हें हम लोग बोलते हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला डिसऑर्डर आपके सामने है Down syndrome, जिसे बोला जाता है। इसे मंगोलिज्म भी बोला जाता है। देखिए एक बार एग्जाम में आपसे क्वेश्चन भी पूछा गया था जहाँ पर Down syndrome नाम न देते हुए मंगोलिज्म दे दिया था, तो Down syndrome को मंगोलिज्म भी बोला जाता है या फिर 21 ट्राइसोमी भी बोला जाता है। आपको बताएं मनुष्य के शरीर में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, ठीक है, तेईस जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं, ट्वेंटी थ्री पेयर होते हैं, यानी कि टोटल कितने होते हैं, twenty three into two forty six होते हैं। लेकिन Down syndrome एक ऐसी बीमारी है जहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है, जैसे फोर्टी फाइव तो नॉर्मल होते ही हैं, और मेल के लिए हमें पता है कि मेल के लिए एक पुरुष के जन्म के लिए रिस्पॉन्सिबल क्रोमोसोम क्या होता है, एक्स वाई होता है, और एक महिला के लिए होता है एक्स एक्स, यानी कि एक लड़की का यदि जन्म हो रहा है तो एक्स एक्स वहाँ पर गुणसूत्र होगा, और पुरुष का यदि जन्म हो रहा है, एक बॉय का हो रहा है, तो वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल क्रोमोसोम एक्स वाई होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाने की वजह से हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि इसे Down syndrome बोला जाता है। जैसे 45 है तो यहाँ पर एक और दो आप मिला लो, टोटल कितने हो गए, 47 हो गए। हमने देखा टोटल कितने होना चाहिए, 46 होना चाहिए, ठीक है, 46 तो होती ही है, लेकिन साथ में क्या होता है, यहाँ पर एक वाई और एक एक्स एक्स्ट्रा आ जाता है, जिसकी वजह से इसे बोला जाता है ट्वेंटी वन ट्राइसोमी या फिर Down syndrome या फिर मंगोलिज्म आप इसे बोल सकते हैं। अगर एक एवरेज डाटा की बात करें तो हर सेवेंटी फाइव, सेवन फिफ्टी, सात सौ पचास बच्चों में से एक बच्चा जो है Down syndrome से पीड़ित होता है। और इसका नाम कैसे रखा गया तो वो आप देख सकते हैं 1866 में, यानी कि अठारह सौ छाछठ में ब्रिटिश डॉक्टर जो है जॉन लैंगडन डाउन के नाम पर इसका नाम रख दिया गया था Down syndrome. अब कैसे पता चलता है दिखने में बच्चे कैसे होते हैं, तो आप इस तरीके से देख देख सकते हैं कि बच्चों का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, फेस थोड़ा फुला हुआ रहता है, ठीक है, लिप्स का जो स्ट्रक्चर होता है वो प्रॉपर वे में नहीं होता है। इस तरीके से जो सिम्टम दिखाई देते हैं इनके हैंड वगैरह को आप देख सकते हैं, तो ये इस तरीके से दिखते हैं बच्चे और काफ़ी डिफरेंट होते हैं। आप देखते से ही समझ जाते हैं कि हाँ ये बच्चा जो है Down syndrome से यहाँ पर पीड़ित हो सकता है, ठीक है। तो ये Down syndrome की बात हो गई। आगे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट।
एडवर्ड सिंड्रोम की, तो ये एडवर्ड के द्वारा 1960 में फाइंड आउट किया गया था इस सिंड्रोम के बारे में, तो उनके नाम पर ही इस सिंड्रोम का नाम रख दिया गया एडवर्ड सिंड्रोम। और इसे 18 ट्राइसोमी सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। 18 ट्राइसोमी सिंड्रोम हम लोग इसे बोल सकते हैं। एक्स्ट्रा क्रोमोसोम नंबर 18 जो रहता है, क्रोमोसोम आप 1 से लेकर 23 46 तक हमारे आते हैं, तो उसमें 18 नंबर का जो क्रोमोसोम होता है वहाँ पर एक एक्स्ट्रा होता है, ठीक है। और हर 8000 बच्चों में से एक बच्चा जो हमारा एडवर्ड सिंड्रोम से पीड़ित होता है। और इस प्रकार के बच्चे यदि कोई भी सिंड्रोम से पीड़ित होता है बच्चा, तो उसकी डेथ जो है 6 मंथ के बाद हो जाती है, वो बच्चे सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। आप इस प्रकार से देख सकते हो इसके सिम्टम्स, इस प्रकार के बच्चे किस तरीके के दिखाई देते हैं। सबसे पहले इनका मुंह बहुत छोटा होता है, स्मॉल जो होती है, शॉर्ट नेक होती है, नेक मतलब बिल्कुल दिखाई नहीं देती है। मेन इसका सिम्टम्स आपको ऐसे पता चल सकता है कि इस प्रकार के जो बच्चे होते हैं वो अपना मुट्ठी हमेशा बंद रखते हैं, वो खोलते नहीं हैं। नॉर्मली हम लोग जब देखते हैं कि बच्चों के अंदर जो ग्रेस्पिंग पकड़ने वाली प्रोसेस होती है कि जब भी आप उनके हाथ में अपनी उंगलियां दोगे, ठीक है, तो अपनी फिंगर दोगे तो वो उसको पकड़ लेते हैं, टाइटली पकड़ लेते हैं, वो एक नॉर्मल प्रोसेस होती है, ठीक है। लेकिन ये वाली बीमारी जो होती है इसमें बच्चा जो है अपने फिंगर्स को ओपन नहीं करता, इस तरीके से मुट्ठी हमेशा बंद रखता है, क्लिंच्ड वे में रखता है। तो ये हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि ये सबसे बड़ा एक देख सकते हैं हम लोग इसके अंदर सिम्टम हम लोग बोल सकते हैं एडवर्ड सिंड्रोम का। तो क्या क्या आपको इसके अंदर ध्यान रखना है। सबसे पहले तो 1960 में एडवर्ड के द्वारा दिया गया था। 18 ट्राइसोमी सिंड्रोम आप इसे बोल सकते हैं। एक्स्ट्रा क्रोमोसोम नंबर 18 की वजह से होता है। हर 8000 में से एक बच्चा इससे पीड़ित होता है, एक एवरेज लिया जाए तो, और 6 मंथ के बाद बच्चे की यहाँ पर डेथ हो जाती है। नेक्स्ट है हमारा पटाऊ सिंड्रोम। आप सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके का बच्चों का स्ट्रक्चर होता है। उसके जो लिप्स होते हैं, अपर लिप जो होता है उसका यहाँ पर अच्छे से विकास नहीं हो पाता है, ठीक है। तो इस प्रकार के बच्चे भी सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। आप इसका पूरा डिटेल यहाँ पर देख सकते हो। इसे 13 ट्राइसोमी बोला जाता है। पटाऊ के द्वारा 1960 में इसे सर्च किया गया था, तो उन्हीं के नाम पर इस सिंड्रोम का नाम रखा गया है। यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम नंबर, वही एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम यहाँ पर बढ़ जाता है और हम लोग बोल सकते हैं हर 20,000 में से एक बच्चा जो है यहाँ पर पटाऊ सिंड्रोम से पीड़ित हो सकता है। यहाँ पर बच्चा जो है 4 महीने के बाद उसकी डेथ हो जाती है, ये भी बच्चे ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाते। और जैसे कि यहाँ पर बताया कि जो अपर लिप है इसका अच्छे से विकास यहाँ पर नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा एक रीज़न और सबसे बड़ा सिम्टम आप यहाँ पर बोल सकते हैं पटाऊ सिंड्रोम का। नेक्स्ट है हमारा माइलोजीनियस ल्यूकोमिया। आपको पता है इस प्रकार का कैंसर भी होता है, तो वो भी क्रोमोसोम की वजह से ही होता है। यहाँ पर क्रोमोसोम एडेड टू अनादर, जैसे कि हम लोगों ने देखा है कि टोटल जो होते हैं 46 होते हैं, तो अब या तो एक बढ़ जाएगा तो 47 हो जाएगा, तो Down syndrome हो जाएगा, ठीक है। और जैसे कि हमने पढ़ा था एक कम यदि हो जाता है, हमने देखा है अगर 45 एक्स हो जाता है तो उसे हम लोग बोलते हैं Turner syndrome, जो कि महिलाओं के अंदर होता है। तो यहाँ पर पूरा जो गेम है वो पूरा का पूरा क्रोमोसोम का होता है। एक क्रोमोसोम यहाँ पर अगर ब्रेक हो जाता है तो अलग बीमारी हो जाती है, एक क्रोमोसोम के साथ जाकर दूसरा क्रोमोसोम जुड़ जाता है, जहाँ की इस प्रकार के ल्यूकोमिया कैंसर के अंदर होता है। 22 breaks and added to 9, यहाँ पर जो 22 नंबर का जो क्रोमोसोम है वो यहाँ पर ब्रेक हो जाता है, इस तरीके से टूट जाता है। आप इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा देख सकते हैं।
मान लो ये नाइन नंबर का क्रोमोसोम इस तरीके का हम लोग स्ट्रक्चर मान ले अगर, और ये होता है ट्वेंटी टू नंबर का, ठीक है। तो ट्वेंटी टू नंबर का क्या होता है, दो भागों में टूट जाता है और जाकर किससे ऐड हो जाता है, ये वाला आप मान लो कि इस नाइन वाले के ऊपर जाकर बैठ जाएगा। तो उसकी वजह से भी बहुत सारे डिसऑर्डर होते हैं, जिसमें से एक प्रकार का यहाँ पर बताया गया है माइलोजीनियस ल्यूकोमिया, एक प्रकार का कैंसर जिसे बोला जाता है। तो इस प्रकार की विकृति भी व्यक्ति के अंदर हो सकती है, जहाँ पर एक क्रोमोसोम जाकर दूसरे क्रोमोसोम से जुड़ जाता है। चलिए आगे हमारे आ चुका है Turner syndrome. तो Turner syndrome महिलाओं के अंदर होता है, तो आप पहले यहाँ पर इमेज देख सकते हैं। ये जो महिला है इनका बताया हुआ है कि ये Turner syndrome से पीड़ित है। तो इसमें इनकी जो नेक है वो नॉर्मली आप ने, अपने नेक का स्ट्रक्चर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। लेकिन ये जो नेक है पूरा एग्जैक्ट नहीं दिख रहा है, पूरी इस तरीके से होती है, मतलब नेक नहीं होते हुए वो पूरा यहीं से शोल्डर स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये जो होता है Turner syndrome इसे बोला जाता है। Monosomy two N minus one formula लगाकर आप इसे ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है टोटल कितने होने चाहिए, फोर्टी सिक्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होता है फोर्टी फाइव होता है। तो इसे फोर्टी फाइव एक्स सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है। फोर्टी फोर तो नॉर्मल होते हैं, लेकिन उसके साथ सिर्फ एक्स एक्स पाया जाता है, ठीक है, सिर्फ यही पाया जाता है और उसके साथ कुछ भी नहीं होता, जबकि एक और होना चाहिए तो यहाँ पर कुछ नहीं होता है। तो ये टोटल कितने हो गए, फोर्टी फाइव, फोर्टी फोर हो गए, ठीक है, forty four plus one forty five हो गए। लेकिन जब हम लोग यहाँ पर बात करेंगे तो ये मेल में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमेशा जो होता है एक्स कंपलसरी होता है, एक्स तो होना ही चाहिए किसी भी बॉडी के अंदर। तभी तो हम लोग बोलते हैं कि जो फीमेल होती है, महिलाएं होती हैं, उनके अंदर एक्स एक्स होता है, और जो पुरुष की बात करेंगे उनके अंदर होता है हमारा एक्स वाई। तो एक्स होना तो कंपलसरी है, तो यहाँ पर अगर डायरेक्टली वाई आ जाए तो ये पॉसिबल नहीं है, मतलब कि ये ऐसा पॉसिबल केस नहीं हो सकता है। तो forty four plus X O जो होता है, मतलब टोटल कितने होते हैं, फोर्टी फाइव होते हैं, एक कम होता है, फोर्टी सिक्स में से एक आप कम कर लेंगे तो टोटल फोर्टी फाइव क्रोमोसोम यहाँ पर पाए जाते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं हमारे Turner syndrome के लिए, ठीक है। और वेब्ड नेक होती है, जैसे कि आपको बताया गया, नेक ना होते हुए डायरेक्टली उसका इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है, यहाँ से ही इस तरीके से स्ट्रक्चर शोल्डर कंधे स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये Turner syndrome की बात हो गई, आगे बात करते हैं। अगला सिंड्रोम है हमारा क्लीनफेल्टर सिंड्रोम। अब ये क्या होता है, trisomy of sex X chromosome. अब यहाँ पर क्या होता है, हम लोगों ने देखा है फोर्टी सिक्स होना चाहिए ट्वेंटी थ्री इंटू टू, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है फोर्टी फोर तो होते हैं, ठीक है। अब दो और चाहिए थे तो दो ना आते हुए यहाँ पर क्या होता है, एक एक्स्ट्रा आ जाता है, एक एक्स जो है वो आउटर बॉडी में एक्स्ट्रा आ जाता है। तो हम लोग यहाँ पर बोलते हैं कि टोटल कितने हो जाते हैं, फोर्टी सेवन हो जाते हैं। अब आप इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर समझ सकते हो कि यहाँ पर जो होता है इसमें ये स्ट्रक्चर जो है दो तरीके से बनता है। जैसे कि हम लोग बात करें एक्स यदि न्यूक्लियर में है तो बाहर से एक एक्स वाई आ सकता है, तो ये एक पॉसिबल केस हो सकता है इस प्रकार की बीमारी का। और यदि न्यूक्लियर में एक्स वाई है तो बाहर से एक्स आ सकता है, तो ये एक रीज़न हो सकता है क्लीनफेल्टर सिंड्रोम का। तो टोटल यहाँ पर कितने हो जाते हैं, फोर्टी सेवन हो जाते हैं, एक एक्स यहाँ पर एक्स्ट्रा ही बनेगा, आप ऐसे भी देखोगे तो एक एक्स एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो जिसकी वजह से जो भी व्यक्ति है आ, उसका जो वॉइस है, जो भी मेल होगा उसका वॉइस जो है लड़कियों की तरह होगा, और जो भी फेमिनाइन स्ट्रक्चर आप समझ सकते हैं महिलाओं की तरह उसका बात करने का तरीका और बॉडी स्ट्रक्चर जो है थोड़ा आपको गर्ल्स जैसा दिख सकता है, तो आप इसको बोल सकते हैं। इस प्रकार की यदि विकृति रहती है तो उसे क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के नाम से जाना जाता है। देखो अगला सिंड्रोम है हमारा सुपर फीमेल 47 सिंड्रोम के नाम से इसे जाना जाता है। आप इसे ट्रिपल एक्स सिंड्रोम के नाम से भी जान सकते हो। अब यहाँ पर जो होता है देखने से एकदम से पता नहीं चलता है, लेकिन इनका जो मांसपेशियों का विकास है वो अच्छे से नहीं होता है और इनमें लर्निंग डिसेबिलिटीज़ भी आप देख सकते हो। इस प्रकार के जो बच्चे होते हैं हर एक हज़ार में से या पंद्रह सौ में से एक एवरेज लो तो पंद्रह सौ में से एक बच्चा इससे पीड़ित यहाँ पर हो सकता है। ठीक है, इसे किस किस नाम से जाता है? सुपर फीमेल 47 के नाम से इसे जाना जाता है। ट्रिपल एक्स सिंड्रोम के नाम से भी इसे आप बोल सकते हैं। ट्राइसोमी सिंड्रोम एक्स जो होता है उसके नाम से भी आप इसे जान सकते हैं। अब इसमें इसके जो लक्षण है वो सबसे पहले आप देख लो, इसके बारे में अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें क्या-क्या लक्षण होते हैं? लर्निंग डिसेबिलिटी बच्चे के अंदर देखी जाती है, इनका जो मांसपेशियों का विकास है वो अच्छे से नहीं हो पाता है और किडनी प्रॉब्लम वगैरह जो बॉडी के अंदर जितने भी पार्ट होते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ विकृति इस प्रकार की रही जाती है। अब इसमें क्या होता है, 44 हमारे पास नॉर्मली होते हैं, 46 होना चाहिए, उसकी जगह यहाँ पर क्या होता है एक्स एक्स वाई आ जाता है, ठीक है, या फिर 4 टाइम एक्स आ जाता है, जबकि एक्स वाई ही होना था या फिर एक्स एक्स ही होना था, जो भी होना था इसके अंदर। लेकिन यहाँ पर क्या होता है 4 बार एक्स आ जाता है, ठीक है, 4 बार एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ जाते हैं। 44 तो नॉर्मल है लेकिन 5 बार एक्स भी आ जाता है, तो यहाँ पर हमारा ये टोटल हो गया 47, ये हो गया हमारा 48 और ये हो गया हमारा 49 एक्स। तो इस तरीके से ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आने की वजह से जो होता है ट्राइसोमी एक्स आप इसको बोल सकते हैं, सुपर फीमेल 47 डिसऑर्डर इसको यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो। और हर 1500 में से एक बच्चा इस बीमारी से पीड़ित होता है। अब हम लोग बात करेंगे जिस तरीके से सुपर फीमेल होता है जहाँ पर एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ जाता है, उसी तरीके से सुपर मेल क्रोमोसोम भी होता है, जिसे क्रिमिनल माइंड जो होता है वो भी बोला जाता है, क्रिमिनल माइंड सिंड्रोम भी आप इसे बोल सकते हो और जैकब सिंबल के नाम से भी इसे जाना जाता है। अब किस क्यों होता है, क्यों इसे नाम से जाना जाता है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप इसमें देख लीजिए सुपर मेल 44 सिंड्रोम के अंदर क्या होता है, तो 44 यहाँ पर नॉर्मल रहता है लेकिन यहाँ पर एक एक्स एक्स्ट्रा आ जाता है, ठीक है, तो ये बन जाता है टोटल एक्स एक्स वाई, जिसकी वजह से क्या होता है कि मनुष्य जो व्यक्ति होता है उसकी एबनॉर्मल हाइट होती है। हाइट आप देखेंगे जो एक नॉर्मल होना चाहिए उससे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगती है, तो आप इस इमेज के थ्रू यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। और क्या बताया हुआ इसके अंदर कि यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट होते हैं, मेल के अंदर ही होगा, मेल नाम है इसका, तो जो पुरुष होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव प्रवृत्ति के होते हैं या फिर उनका माइंड जो होता है काफ़ी क्रिमिनल टाइप का होता है, चोरी करना या फिर जिस तरीके की क्रिमिनल एक्टिविटी होती है ये उनका खुद का खुद से नहीं करते, वो नेचुरली उनके अंदर ऐसी चीज़ें होती है जिसकी वजह से उनका माइंड पूरे पूरे टाइम जो है इसी तरीके से सोचता रहता है। तो ये हमारा होता है super male forty four X X Y. Normally जब आपसे I Q level वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसमें पूछा भी जाता है कि ऐसी कौन सी विकृति है जहाँ पर व्यक्ति जो है जानबूझकर चोरी नहीं करता या जानबूझकर किसी को हार्म नहीं करता है, कोई भी क्रिमिनल एक्टिविटी नहीं करता है, तो उसे super male forty four X X Y के नाम से जाना जाता है। इसे क्रिमिनल सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है, जैकब सिंबल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति का माइंड जो है पूरा क्रिमिनल जिस तरीके से सोचते हैं ना उस तरीके से सोचता है और इस पर व्यक्ति का कोई भी कंट्रोल नहीं रहता है।
चलिए तो एक बार हम लोग सारे डिसऑर्डर को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था Down syndrome के बारे में, जिसे मंगोलिज्म के नाम से जाना जाता है। 21 ट्राइसोमी के नाम से आप इसे जान सकते हैं। इसमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा होता है, नॉर्मली 46 होना चाहिए, यहाँ पर हो जाते हैं हमारे 47, 45 प्लस एक्स वाई मेल में और 45 प्लस एक्स एक्स फीमेल में, टोटल 47 होते हैं। 750 में से एक बेबी जो होता है इससे ग्रसित हो सकता है। जॉन लैंगडन डाउन के नाम पर इसे रखा गया था क्योंकि उन्होंने 1866 में इसकी खोज करी थी। एडवर्ड सिंड्रोम की बात करेंगे तो यहाँ पर बच्चा जो अपनी मुट्ठी को इस तरीके से बंद करके रखता है, ठीक है। एडवर्ड के द्वारा 1960 में खोज की गई थी, 18 ट्राइसोमी के नाम से इसे जाना जाता है। एक्स्ट्रा क्रोमोसोम नंबर 18 होता है, 8000 में से एक बच्चा इससे पीड़ित हो सकता है और 6 महीने के बाद ये बच्चे सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। पटाऊ सिंड्रोम की बात करें, 13 ट्राइसोमी के नाम से इसे जाना जाता है, 1960 में इसे पहली बार खोजा गया था, ठीक है। यहाँ पर भी एक्स्ट्रा क्रोमोसोम नंबर एक आ जाता है एक्स्ट्रा, 20,000 में से एक बच्चा इससे पीड़ित हो सकता है। 4 मंथ के बाद भी ये बच्चे सर्वाइव नहीं कर सकते और इस तरीके से इनका लिप का स्ट्रक्चर दो देखेंगे वो कुछ इस तरीके का हो जाता है। आगे हम लोग बात करेंगे माइलोजीनियस ल्यूकोमिया की एक प्रकार का कैंसर होता है, वो भी क्रोमोसोम की वजह से होता है। यहाँ पर एक एक्स्ट्रा जो है 22 वाला ब्रेक होकर 9 वाला जो क्रोमोसोम नंबर है उसके साथ जाकर ऐड हो जाता है। फिर हमने देखा था Turner syndrome जो कि महिलाओं में होता है, यहाँ पर एक कम होता है, जब यहाँ पर एक एक्स और एक्स्ट्रा होना था तो वो ना प्रेजेंट होते हुए कुछ नहीं होता है, तो 45 एक्स सिंड्रोम के नाम से भी आप इसे जान सकते हो और पुरुषों में ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पर आप कैसे देख सकते हैं, ये नेक का जो स्ट्रक्चर है काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट दिखेगा, देखने से ही पता चल जाता है कि व्यक्ति Turner syndrome से यहाँ पर पीड़ित है। क्लीनफेल्टर सिंड्रोम की यदि हम लोग बात करें तो ट्राइसोमी ऑफ एक्स क्रोमोसोम की वजह से ये होता है। यहाँ पर एक एक्स्ट्रा हो जाता है और व्यक्ति का जो स्ट्रक्चर है फेमिनाइन स्ट्रक्चर या उसका बिहेवियर, उसकी वॉइस, उसकी पिच, उसकी टोन जो है फेमिनाइन वे में चली जाती है, महिलाओं की तरह हो जाती है, वो आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। बॉडी स्ट्रक्चर भी वैसा ही होता है। सेक्स क्रोमोसोम की यदि बात करें, सुपर फीमेल 47 इसका एक प्रकार होता है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 47 हो सकता है, 48 हो सकता है और 49 यहाँ पर हो सकता है। हर 1500 में से एक बच्चा जो इससे पीड़ित, बच्ची जो है इससे पीड़ित हो सकती है। देन हम लोग बात करें सुपर मेल क्रोमोसोम की, तो यहाँ पर एक डिफरेंट हाइट आपको देखने को मिलेगी और साथ में इसे क्रिमिनल सिंड्रोम के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि व्यक्ति का माइंड पूरी तरीके से क्रिमिनल वे में सोचता है। जैकब सिंड्रोम के नाम से भी आप इसे जान सकते हैं। ओके, तो चलिए आज के सेशन को हम लोग यहीं ओवर करते हैं। मिलते हैं टू पी एम पर आपके मैथ्स के सेशन में। Thank you for watching और सेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।